शार्दा सहायक नहर में बुजर्ग के चलांग लगाने की आशंका नहीं लगा कोई सुराख बारबंकी में कोटवाली बदोसराय के अंतरगद उटवा गाओं में निवासी पैसेट वर्शे बुजर्ग रामबलास वर्मा के शार्दा सहायक नहर में छछालांग लगाने की आशंगा कि चल्थे शेत्र में अपरा तफ्री का बाहूल बन गया है जोसे शार्दा सहायक नहर पुल पर सैकडों की संख्या में लोगों की भीर जमा हो गई है इसे बीच ग्रामेनों दोरा पुलिस को दी गई सुचना पर बदोसराय वद दरियाबाद दोनों थानों में पुलिस फोर्स मौके पर पहुँच गई और स्थानिय लड़कों की मदद से बुज़र्ग की नहर में तलाश कराई लेकिन बुज़र्ग कोई पता नहीं लग सका वर्मा की माने तो उनके भाई सुबह लगबक साथ या साड़े साथ बजे घर से अपनी साइकल पर निकले थे ना ही घर पर किसी से उनकी कुछ कहा सुनी होई थी और ना ही उन्हें देखकर बिलकुल भी नहीं कहा जा सकता था कि वह इस समय किसी भी प्रकार के तनाव में थ से उनकी नहर में कूदने की आशंका लगती है अभी तक बुज़र्ग का कोई पता नहीं लग पाया है यूपी क्राइम न्यूस के लिए बारबंकी से जलासमवदाता आशिश वर्मा के दिपोर्ट अधर नाम क्या है अपका प्रमोत कुमार गर्णा क्या हुआ है वह हमारे भाई थे वह साइकल द्वारा आये थे हां कि साइकल लोग चपल महर साइट परड़ी तो पर अच्छा क्या नाम था उनका राम बिलागत वर्मा कितने बज़े घर से निकले थे साथ साथ क्या उमर लगभग पैसाट वर्स कोई घर में कहा सुनी ऐसा कुछ निकले जी और यह लगभग कितने बज़े घर से लगभग निकले है अब गटना आठ बज़े हुए हुए साढ़े आठ रोग उत्कों कोई था तो यहां नहीं अच्छा इस गटना किस उचना अपने प्रसासन को द इस वक्त प्रसासन मौझूद तो है नहीं है पर क्या बताया उन्होंने इसके लिए उन्होंने बताया कि हम गोता खोर है रहे हैं पता करेंगे अब मतलब पुजानकारी मिल नहीं पाई है आप कहा की निवासी है उत्वा गाउं